हेलो बच्चों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Ankit math magics में। बच्चों, मेरा नाम है अंकित सर और इस YouTube channel पर मैं आपको पढ़ाऊंगा फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स का सब्जेक्ट, और हमारे जो टारगेट एग्जाम्स हैं वो हैं आई I T J E और नीट। तो इस YouTube channel पर मैं आपको पीसीएम के एमसीक्यूज़ के थ्रू पढ़ाऊंगा। यही इस चैनल की खासियत है कि यहाँ पर सारे क्वेश्चंस जो हैं, कॉन्सेप्ट्स जो हैं, वो एमसीक्यू फॉर्मेट में ही मैं आपको सिखाऊंगा, क्योंकि एमसीक्यू फॉर्मेट में करने के पीछे का सबसे बड़ा कारण यही है कि जो एग्जामिनेशंस आप टारगेट कर रहे हैं वहाँ पर मल्टीपल कॉन्सेप्ट के क्वेश्चंस आएंगे, और एमसीक्यूज़ यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस से बेटर कोई तरीका ही नहीं है मल्टीपल कॉन्सेप्ट्स को सीखने का, यानी एक ही क्वेश्चन में आपको बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स सीखने को मिलते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट कि प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए अगर ये आपको पसंद आता है। तो बच्चों, आज का ये जो क्वेश्चन है ये मैं लेकर आया हूँ अपने उन बच्चों के लिए जो कि आई I T J E की तैयारी कर रहे हैं। तो इस तरीके का जो क्वेश्चन है बच्चों, वो आपको I I T J E mains में तो लगभग लगभग आने का चांस इसका बहुत स्ट्रांग है, और आईआईटी एडवांस्ड में इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड कुछ दूसरा क्वेश्चन आ सकता है, बट कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो यहाँ दिया हुआ है y is equal to sine inverse two x divided by one plus x square plus sec inverse of one plus x square divided by one minus x square. तो बच्चों, ये जो क्वेश्चंस हैं बेसिकली यहाँ पर अगर मैं सीधे dy by D x निकालने बैठ गया तो सुबह से शाम हो जाएगी और क्वेश्चन कभी होगा ही नहीं। तो उस वजह से यहाँ पर हम जो क्वेश्चन की शुरुआत है वो सीधे डिफ्रेंसिएशन से ना करके हम करेंगे इसे, जो है वो कंसेप्चुअली सब्स्टिट्यूशन करके। ओके, तो यहाँ पर हम ट्रिग्नोमेट्री का इस्तेमाल करेंगे, x की जगह को सब्स्टिट्यूट करेंगे इस पार्ट में भी और इस पार्ट में भी, फिर उसे रिड्यूस करेंगे लास्ट पॉइंट तक और सबसे लास्ट स्टेप में जो है वो डिफ्रेंसिएशन करेंगे। तो इसे मैं पार्ट्स में ले लेता हूँ, let's say this is A and this is B. ठीक है, तो पहले हम ये वाला पार्ट ले लेते हैं, sine inverse of two x divided by one plus x square. तो यहाँ पर हमें एक्स स्क्वायर की जगह कुछ ऐसा सब्स्टिट्यूशन करना है कि ये जो है ये एक स्टैंडर्ड फॉर्म में ब्रेक हो जाए। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे बढ़िया तरीका यही है कि हम x की जगह क्या सब्स्टिट्यूट कर दें, tan theta. So tan theta यहाँ पर सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, तो देखते हैं क्या होता है। तो ये हो जाएगा sine inverse of two tan theta divided by one plus tan square theta. ठीक है, इसके बाद ये जो टेन थीटा है इसे हम साइन और कॉस में ब्रेक कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा sine inverse of two sine theta divided by cos theta in the numerator, और डिनोमिनेटर में भी क्या आ जाएगा, one plus sine square theta divided by cos square theta.
इसका जब आप एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा sine inverse of two sine theta divided by cos theta. अब यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर जब आप एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा cos square theta plus sine square theta, यानी डिनोमिनेटर में क्या आ गया, cos square theta plus sine square theta, और डिनोमिनेटर का जो कॉस स्क्वायर थीटा है वो रिवर्स होकर ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी ये वाला जो फ्रैक्शन है ये जस्ट मैंने रिवर्स कर दिया। तो एक कॉस थीटा से एक कॉस थीटा कैंसिल, इस वाले पूरे पार्ट की जो वैल्यू है that will be one, और न्यूमरेटर में केवल क्या बचेगा, two sine theta cos theta, जिसकी जिसकी जो वैल्यू होती है वो होती है sine two theta. That means finally जो हमारे पास आंसर आएगा वो आएगा sine inverse of sine two theta, यानी कि ये साइन साइन भी कैंसिल, साइन इनवर्स और साइन कैंसिल, तो बचेगा केवल टू थीटा। अब जो इनिशियल सब्सटीट्यूशन था वो था x is equal to tan theta, तो यहाँ से जब थीटा की वैल्यू निकालेंगे so this will be tan inverse of x, यानी कि फाइनली हमने इसे रिड्यूस कर लिया है फर्स्ट पार्ट को two times tan inverse x में। ये हो गया हमारे फर्स्ट पार्ट का। अभी हम डिफ्रेंशिएट नहीं करेंगे, ये केवल हमने इसे रिड्यूस किया है। इसी तरीके से अब हमें इस सेकेंड वाले पार्ट को रिड्यूस करना है, तो इसे भी मैं यहाँ लिख लेता हूँ। तो यहाँ पर दिया हुआ है sec inverse of one plus x square divided by one minus x square. अब यहाँ पर हम प्रॉपर्टी एक यूज़ करेंगे that sec inverse, यहाँ मैं लिख देता हूँ that sec inverse of y is basically cos inverse of one by y. ये एक प्रॉपर्टी का हम इस्तेमाल यहाँ पर कर सकते हैं। तो इसे मैं पहले कर देता हूँ reverse. So this can be written as cos inverse of one minus x square divided by one plus x square. ठीक है, इसको करने के भी अब दो तीन तरीके हैं। आप x की जगह जो है वो टेन थीटा रख सकते हैं यहाँ पर, और एक्स स्क्वायर की जगह साइन थीटा कॉस थीटा का भी एक ऑप्शन है वैसे। बट अब यहाँ से आपको बेसिकली इसमें चेक करना है कि इसमें सबसे जो बेस्ट सब्सटीट्यूशन है वो क्या हो सकता है। तो यहाँ इसको करने के लिए अल्टीमेटली इसका आंसर जो है वो आने वाला है टू टेन इनवर्स एक्स, मतलब ये वाला जो पार्ट है, यानी यहाँ पर भी टू थीटा ही आने वाला है। तो यहाँ पर हम एक्स की जगह सब्सटीट्यूट कर देते हैं tan theta. So let x is equal to tan theta. तो ये वाला जो पार्ट है ये क्या हो जाएगा, cos inverse of one minus tan square theta divided by one plus tan square theta. ठीक है, अब one plus tan square theta जो होता है ये होता है आपका सेक स्क्वायर थीटा। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ this is cos inverse of one minus tan square theta divided by sec square theta. इस तरीके से one minus tan square theta divided by sec square theta. अब यहाँ पर ये जो सेक स्क्वायर थीटा है इसे न्यूमरेटर मतलब न्यूमरेटर के दोनों पार्ट्स में अलग अलग कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा cos inverse one by sec square theta minus tan square theta divided by sec square theta. तो ये हो जाएगा आपका cos inverse one by sec square theta, ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा माइनस, अब tan square by cos square जो है this is basically sine square theta बचेगा इसमें केवल। अब cos square theta minus sine square theta ये होता है कॉस टू थीटा का formula. So this ultimately comes down to cos inverse of cos two theta. So cos cos cancel, so finally जो हमारे पास बचेगा वो बचेगा टू थीटा, और थीटा की जो वैल्यू है वो है टेन इनवर्स एक्स। तो ये वापस से ये वाले पार्ट के आंसर भी क्या आ गया, टेन इनवर्स एक्स। यानी कि जो ओरिजिनल क्वेश्चन था उसे हम, हम यहाँ लिख लेते हैं। तो y जो आएगा वो आएगा two tan inverse x plus two tan inverse x. Two tan inverse x ये फर्स्ट पार्ट से आएगा और ये वाला टू टेन इनवर्स एक्स आया सेकंड पार्ट से। सो ओवरऑल आंसर क्या हो गया, this is basically four tan inverse x, इस तरीके से। यानी कि फाइनली जो y की वैल्यू निकल कर आ रही है वो आ रही है फोर टेन इनवर्स एक्स। तो यहाँ पर अब फाइनल रिडक्शन हो चुका है। अब क्वेश्चन में हमसे ये पूछा गया था कि इसका हमें निकालना है डेरिवेटिव, यानी कि अब हमें निकालना है इसके dy by D x की वैल्यू। तो हम इसे कर देते हैं differentiate. So that means dy by d x is equal to four divided by one plus x square, क्योंकि फोर तो as it is and tan inverse x का differentiation one upon one plus x square. तो इस तरीके से ये फाइनल जो आंसर है ये अब हमारे पास आ चुका है। तो यहाँ पर अब हम देखते हैं कौन सा ऑप्शन जो है वो इसमें फिट बैठ रहा है। So the correct answer is four upon one plus x square. That means from the given list available the correct answer is option A. तो यहाँ पर जो है इसको हम टिक कर देते हैं इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, तो मुझे पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और अभी हम शुरुआत बेसिकली कर रहे हैं मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस के साथ, बट हम बहुत जल्दी इस यूट्यूब चैनल पर फिजिक्स और केमिस्ट्री के एमसीक्यू फॉर्मेट क्वेश्चन जो कि आईआईटी जेईई या नीट में आ सकते हैं, उन्हें भी मैं बहुत जल्दी जो है वो इसमें इस चैनल पर अपलोड करना शुरू कर दूंगा। और फिजिक्स में जो शुरुआत हम करेंगे वो बेसिकली करने वाले हैं जो रेडॉक्स रिएक्शन है या जो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का पार्ट है उसमें से किसी एक पार्ट के साथ करेंगे। बट जो फिजिक्स है उसमें हम पहले लेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वाला पार्ट, जैसे कि गॉस थ्योरम के क्वेश्चंस हैं या फिर उसी तरीके के उसी, उसी कैटेगरी में जो दूसरे क्वेश्चंस हैं वो अवेलेबल रहेंगे, तो उन्हें हम पहले लेंगे। और मतलब IIT JEE mains की, मैथ्स की तो आपको कभी कोई दिक्कत आएगी ही नहीं, क्योंकि भर भर के भी क्वेश्चंस इसमें आने वाले हैं। टारगेट है कि अराउंड फिफ्टीन थाउजेंड क्वेश्चंस इस चैनल पर अपलोड होने हैं। Uh, five thousand question from each subject, that is five thousand questions in physics MCQ format, then five thousand questions in chemistry and five thousand questions in mathematics. So overall जो अल्टीमेट टारगेट इस चैनल के लिए हमने सेट किया है that is of, uh, fifteen thousand videos in the, uh, coming time. So बिना आप लोगों के सपोर्ट के इस चैनल को ग्रो करना इसलिए पॉसिबल नहीं हो पाएगा, तो प्लीज़ इस चैनल के साथ जुड़े रहिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
इस क्वेश्चन में अगर ज़्यादा से ज़्यादा किसी स्टेप में अगर आपको डाउट आता है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर अपने डाउट को मेंशन कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि इस तरीके के क्वेश्चंस में बहुत सारे चॉइसेस होते हैं कि जैसे आप एक्स स्क्वायर की जगह साइन थीटा या कॉस थीटा भी रख सकते थे, लेकिन आपको मैं सबसे अच्छा सजेशन ये दूंगा कि आप वहाँ पर सब्सटीट्यूशन बेसिकली कर दीजिए, क्योंकि अगर आप सब्सटीट्यूशन कर देंगे ज़्यादा से ज़्यादा किसी स्टेप में जाकर वो रुक जाएगा आंसर, तो आपको ये कंफर्म हो जाएगा कि जो सब्सटीट्यूशन आपने किया है वो मतलब सही है या नहीं है। और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि वो सही नहीं है, so there is no harm in I mean opting for an alternate route to find the solution, because ultimately maths में केवल एक चीज़ मायने रखती है, ख़ासतौर से एमसीक्यूज़ में, कि केवल आंसर अगर आपका करेक्ट है तो मेथड का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, and thank you for watching.